मेरा नाम है मौईत and you are watching me on physics promise scratch तो आर्ची प्लास को स्टार्ट करने से तले मैं कुछ experiences करूंगा I hope यह questions और experiences मेरी age के या मैं बोलूं जो लोग भी 30s, 40s, 50s या mid 30s में हैं वो सबके mind में question आते थे यार कि हम पाल तो रहे हैं मगर पाल क्यों रहे हैं जब मुझे science लेना है तो मैं आर्ट क्यों पढ़ रहा हूं history क्यों पढ़ रहा हूं जगर्थी क्यों पढ़ रहा हूं और ऐसे ही similarly जो लोग arts या commerce में होते थे वो सुचते यार यह मैं क्यों पढ़ रहा हूं जब मुझे science लेनी ही नहीं है और subject में interesting आता था रगता था यार यह काम कही है तो पढ़ के जिन से भी तो उनके पास भी कोई answer नहीं होता था पढ़ क्यों रहा हूं लेकिन एक लाइन जो थी वह जरूर्ण को मिल जाती थी सुनने को पढ़ होगे लिखोगे तो बनों के नहुआ थेलोगे खूदोगे तो होगे खरा अब यह बाहत में कितना दम है यह तो मुझे पत है और लेकिन लाइफ सेट कब इसका भी आंसर आज तक नहीं मिला तो लाइफ सेट है कब सेट है इसका तो मुझे नहीं बता तेकिना इतना जरूर्ट पता है इस लाइन से कि पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब खेलोगे खूदोगे होग धराव में अगर हम लोग एक चीज को डाल दें कि सही से पढ़ोगे लिखोगे तो बनोगे नवाब और सही से खेलोगे खूदोगे तो भी बनोगे नवाब तो आप बनोगे बस चीज क्या है कि अगर आर्ट हो स्पोर्स हो या बिजनेस हो या लाइफ हो अगर हम सही से कोई चीज करते हैं लाइफ में तो हमको सक्सेस का पता नहीं लेकिन हां फीरेंस काफी इजी और स्मूथ जलूर हमें लगने लगती है तो मैं इस चीश को ही इस लेक्टर से में सिंप्लिफाइ करने की कोसिश करूँगा कि हम क्यों पढ़ते हैं और उसको पढ़ने के लिए जो मज़ा होता है जो कि लोग कीता है मज़े नहीं आ रहा या इंट्रेस्ट नहीं आ रहा तो वो कैसे डबलब करें तो वो मिसिंग ना रहे इस चीश के लिए इस चीश को देमाग में रख के मैंने ये क्लास बनाए है और आई परसनली इस लेक्टर इस लेक्टर इस गोईं तो हेल्ट फ्री पर अबरी परसंट इस नौट इस पैसिविक तो दाइस्टुदेंट उफ को अफ क्लास लाइक नाइंग टेलेवन त परसंट इस अब करेगा और शुख द्री अब करेगा तो देख एक चीश मैं बोलूगा थी पठाई जो है ना पठाई तो यार करने ही पड़ती है आप चाहें सपोर्स के फिल में लोग चाहें आर्स के फिल में आपको बेसिक एजूकेशन उसमें करने ही पड़े कि उसका रेजन ने को सिंपल क्या है उसका रेजन ही कि आप में स्पोर्स खेलते हो तो आप कितना भी प्रैक्टिस कर लो आप उसमें बहतर बन जाएंगे बट अगर आप जो आपसे बहतर स्पोर्स में नहीं है अगर आप उनकी एक्सपीरियंस को नहीं पढ़ोगे उनकी टेक्निक प्रैक्स को नहीं पढ़ोगे तो आप उसको एक लिमिट तक ही एक्सल कर सकते उसके फर्थर एक्सल नहीं कर सकते क्योंकि आपको लोगों की गलतियां और लोगों की सकस्स दोनों से ही सीखना होता है सिम्लली फॉर पढ़ाई और अधर आर्र्स कल्चर सभी फिल्स में तो थोड़ा तो पढ़ाई हर किसी चीज़ में करना है लेकिन अगर हम पढ़ाई को थोड़ा इंट्रेस्टिंग बना लें हम उसको डॉट्स को मिसिंग डॉट्स को कनेट करने लगें कि यार ये वहाँ स यह वहां से connected है यह चीज़े इस तरह से process flow कर रहा है तो सायद थोड़ा interest भी हैं develop कर सकते हैं चीजों को पहतर समझ सकते हैं तो जो मज़ा है तो मज़ा हमें develop करना पढ़ेगा मज़ा मैं ढूना पढ़ेगा पढ़ाई के तुरू तो पढ़ाई को बोज बनके नहीं पढ़ना है पढ़ाई को connect करके पढ़ना है कि हमारी जो डेरी लाइफ में जो चीज़े हो रही है वो कैसे और किस तरह से हमारी जो interest उससे connect है तो मैं इस चीज को थोड़ा simplify करके इसमें समझाने की कुछ तो चलो हम लोग कुछ अपने previous जो हमारे months रहे हैं उस पर फड़ा रॉष्णी जालते हैं कि life in last few months तो हमें पता है कि हम लोग कोविट से बहुत ही कर्चाबा प्रवश रहते हैं बहुत चाबा बैट बैट फुली हम लोग impacted हुए है चाहें कोई भी society का वर में अगर हम लोग देखे हैं तो कुछ चीज़ें हमने बहुत ज्यादा यूज की है science के terms में जो related हैं जैसे हमने दोगों से connect होने के लिए बहुत ज्यादा mobile phones और उसके applications को यूज करना चलो किया है Zoom app है और Microsoft Teams है Google है यह तीनों ही मैंने बहुत ज्यादा यूज की है like for online education अगर online education को बहुत ही पूम मिला है तो यह सारा जो है ना 21st century में मुझे हम लोग को इपास समझ में आती है कि यह जो कुछ fields है like data, communication, artificial intelligence और space यह fields का scope अच्छा का सा होने वाला है और हम लोगों ने जो जितना भी mobile phones और apps का जो भी के थुरू जो भी हम जब भी हम internet से connect होते हैं तो जो हम study करते हैं यह सारा आता है इस ब्राश के अंदर that is called internet of things अब यह iot या internet of things है कि इसको मैं बहुत ऐसा नहीं कि मतलब बहुत हमको knowledge चीज़ समझने के रहे है बहुत simple way में मैं इसको समझाता हूं कि internet of things क्या है that is internet on things ऐसा बोल सकते हो internet of things या internet on things या interaction of things अब इसको और अच्छे समझते हैं कि जैसे एक human है human के पास 5 senses है touch, smell, hearing, taste and eyesight इसके थुरू हम लोग क्या करते हैं चीज़ों को sense करते हैं experience करते हैं और उसको फिर communicate करते हैं उसका response देते हैं अब जो non living things हैं उनकी बात करें तो they can't communicate but because they can't sense तो अगर यह sense करें और communicate करने लगें तो that branch is known as internet of things तो simple way में समझा रहा है कि जिस चीज में भी sensor involved है sensors involved है कोई भी चीज़े जिसे मैंने sensors को involve कर दिया then it can sense तो sensor को involve करके चीज़ों को sense करना और फिर उससे जो information produce हो रही है उसको gather करना और communicate करना that is internet of things बहुत है simple सब्सक्राइब मैंने समझाया अब जरा और समझते हैं कि हमारे life में कैसे स्काइम करते हैं जैसे हम लोग स्मार्टफोन यूज करते हैं available devices यूज करते हैं smart cities हो गई everywhere in on internet और on devices जहां पर sensor involved है वो सारी चीज़ internet of things का ही part है ठीक है अब जरा यह person kevin Austin तो Austin यह मतलब इनको बोला जाता है father of IOT इन्होंने बहुत सब्सक्राइब किया है और मैं अपनी लेक्टर से में एक चेज का पर emphasize करूंगा कि हम जो कुछ भी पढ़ेंगे related to scientific fields वहाँ पर जोगी contributors है scientist है और उनकी क्या contributions है उन दोनों के ही बारे में पढ़ेंगे और उनको बहुत ही sequentially पढ़ेंगे like हम लोग बात करें कि 600 से अगर मत देखें और 21st century तक तो कौन-कौन से महान लोग आया और उन्होंने क्या क्या contribute कि हमारी society को क्या दिया और उनकी development से हमारी उपर क्या impact आया positively और वो और जो next generation है उनको किस चीजों पर focus करना चाहिए वो सारी चीजों को हम लोग बहुत सिक्वास डिसकस करेंगे अब आता है कि उसी एक IoT परांस से कुछ और चीज़ दे रहा हुई है जो 21st century में हम मतलब बहुत बूम में रहने वाले हैं like data analytics और machine learning और एक है cloud computing data analytics और machine learning ये दोनों बहुत इंटर्रिलेटर है इसमें क्या है कि data analytics मतलब क्या होगा कि data को analyze करना और machine learning machine का मतलब क्या है device तो device जब चीज़ें learn करें हम लोग learning करते हैं that is one thing लेकिन devices भी learn करें अब इसको समझते हैं simple example से जैसे मैंने बुला कि iot के devices में sensor involved हुआ अब sensor involved हुआ तो चीज़ है तो वो device जो है जो machine थी that started that thing non living thing started sensing and learning जैसे क्या है mobile की बात करो मैं मैंने mobile में क्या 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 कोई भी product सच किया या कुछ भी मैंने internet पर सच किया तो हमको similarly pop-up आने लगते हैं वो machine हमको similar proper करता है तो वो क्या कर रहा हमारे interest को learn कर रहा है यार यह बंदेन को यह चीज़ों में तो that is known as data analytics और machine learning यह branches है जो हम लोग computer science के अंदर परते हैं मैंने काफी simple तरह से समझाया है अब आप तर कंप्यूट क्लाउट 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 कंप्यूटिंग अब यह क्या चीज़ है अब देखो cloud computing क्या है कि जैसे हर जितना जितना ज्यादा sensor involved और जितना लोग internet प्य मोइल में आ रहा है बट internet में जो हम सच कर रहे हैं वो तो हमारे mobile में नहीं से वह रहा है वो क्या हो रहा है कि वो cloud पर से वह रहा है पहले मैं मतलब बहुत इन लगता था यह cloud computing है क्या मुझे बलाजीव लगता था कि यह क्लाउट में हम data को कैसे cloud computing cloud में क्या कर देंगे ऐसा cloud में कैसे data आ जाएगा तो यह लगता था but cloud computing is not जो हम लोग का environment का cloud है cloud computing में क्या होता है कि जैसे हमारा mobile एक छोटी सी डिवाइस है इसका अपना processor है अपना RAM है अपना storage है तो उसमें वो data को process करके हमको देता है ऐसे ही जब क्या होता data बहुत हुआ इंटरनेट पर क्या वो कहीं पर store हो process हो और हम तक आए communicate होगे तो वो सारा channelize जब होता है उसके लिए कि आप बहुत बड़ी बड़ी मसीने चाहिए बहुत बड़ी डिवाइस है जिसका storage जाता हो processing power जाता हो CPU जाता हो storage जाता हो वो बड़े बड़े हम अगर devices बोलेंगे उनको एक्शनल बोलता ह क्लाउड कंप्यूटिंग का concept जैसे मैं आप बढ़ाय है mobile है mobile का अपना storage है application हम लोग search करते हैं तो वो क्या होता है mobile में storage में आता है ऐसे क्या को industry काम कर रही है तो उसका data server पर आता server क्या है आप computer का सुचो की broader version server उसमें है ऐसे ही इसका जब बहुत सारे computer servers को combination करके एक server बन servers है उसकी भी अपनी कॉस्ट आती है क्योंकि इतना बहुत सब्सक्राइब करना तो आपको क्या है कि और इसमें क्या बहुत सारा data है बहुत important data है आप आज कला लोग बहुत न्यूस में सुनते है data security data theft यह बहुत challenging चीज़ है कि data compromise ना हो किसे security compromise ना हो तो यह जो cloud computing के यह जो servers है यह आपको मतलब जंदरी इंटर्नेट पर इसकी photo ही नहीं मिलेगी कि यह कहां पर centers है क्योंकि security compromise ना हो जाए या कोई calamity ना हो जाए कोई कुछ इसमें destroy ना कर दे उसको यह सारी चीज़ों का बहुत ध्यान अकरा क्योंकि बहुत costly होता है और बहुत ही secure रखा जा किया है कि servers बना रखें मतलब बहुत heavy server cloud computer बना रखें जिसके थुरू हम लोग को service provide करता है ऐसे IBM है IBM ने अपना बना रखा है Microsoft का यह Azure जो है Microsoft ऐसे Google ने भी अपना cloud तयार किया है तो यह लोग क्या करते है कि यह देखो इससे help क्या हो रही है सब्सक्राइब इसका फाइदा क करें अब उन्होंने क्या किया कि अगर business start करना है तो अपने employees का data या अपनी जो भी selling है purchasing उसका data का record रखने के लिए उनको कहीं ने कहीं चाहिए store store करने के लिए और जैसे जैसे उनका business गुरू होगा तो वैसे वैसे लोग और मतलब बढ़ेंगे और ज्यादा information बढ़ेंगे तो हम लोग कभी भी रात में net banking यूज करें कभी भी यूज करें maximum time हमको वो service देता है तो वो क्या है कि उसका एक अपना server है जो वो 24x7 operate हो रहा है उसके लिए उसमें infrastructure पर investment किया हुआ है उसमें ऐसे servers रखे हैं उसका maintenance security सारी चीछे वो लोग एक cost लगती वो सारी चीछे मैन और उस server को rent बेना start किया कि जैसे मुझको चाहिए या आपको चाहिए किसी को भी चाहिए अगर वो चाहिए कि इनसे कुछ server का एक portion ये ले सकते है अपनी requirement के साफ लेए उसका business छोटा तो छोटा सा वो क्या कहते है server ले सकते हैं जिसमें अपनी data उसको rent पे ले सकते हैं तो जितना use कि अपना charge पड़ा अब जिब use नहीं कर रहे हो तो पैसे तो चार्ज नहीं लगेगा तो क्या होगा कि मैने जो entrepreneurs हैं उनको बहुत advantage हो रहा है आप लोग उन्हें Netflix सुना होगा तो Netflix ही भी ये AWS Amazon की जो AWS Cloud है उस पे ही host है और आप देखो कितनी बहत्रीन service है आप कभी भी देखो आपको बढ़ी हाइक तम क्या करते है availability मिलती है बट अभी भी क्या है बहुत सारे लोग है जो cloud पे move नहीं करना चाहते है उसका reason क्या है उसका reason क्या है उसका reason क्या है वो सुचते हैं हमने Amazon की cloud पर रख रहा है तो अगर हमारी data को Amazon नहीं still कर लिया तो security compromise है तो थोड़ा सा ये एक मतलब लोगों के लिए थोड़ा सा अनीची चीज भी बन रही है जो लोग retail business में है या जो IT industries है तो ऐसी business में ये लोग अपना ही server रखना prefer करते है लेकिन still जो नई emerging technologies है वो since इतना infrastructure पर पैसा नहीं invest करना चाहती है इसलिए वो cloud को रेंट पर लेती है तो बहुत सारी चीज़ें से नेट्रीक से लोगों किसना पॉपलर रवट ये Amazon पे cloud पे अपना business को setup करके रखा है ऐसे एक ये मैंने से मतलब एक उठाई है cloud computer servers का तो देखो कि यहां पे क्या है बहुत series of servers बहुत है और बहुत ही isolated और बहुत ही मतलब क्या बहुत मतलब एक डश्ट भी ना इतना सेक्योर कर गया है यह सम्हाओ की मतलब service बहुत ही level की मिले आप जिसे Amazon के मालिक कौन है अब आता डेटा का कम्लिकेशन डेटा तो जन्रेटरा संदुक की कोई server जो क्या कि हम लोग इंटरनेट पे कुछ सर्च करते हैं वो server अमेरिका में रखा है तो अमेरिका से डेटा संदुक हमारे पास आ रहा हो कितना fast आ रहा है आप लोग एक experience करते हो कि सर्च किया फट्ट वो दो तरह से होता एक data communication मतलब मूव करना तो उसका communication डो तरह सब्सक्राइब एक होता वायर एक होता वायर्लेस अब वायर्ड क्या होता वायर्ड में हम लोग जो optical fiber आशकल आपकर सुनते हैं अब देखो ये अब इसको देखो करें साइंस में डिवाइड करें तो IOT, Cloud Computing, Data Analytics ये सारा चीरियें ये है Computer Science का पार्ट या IT, Information Technology का पार्ट साइंस की बात करें ये सारा पार्ट है Electronics and Communication ब्रांच का तो इस तरह से साइंस की स्टीम भी अलग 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 डिवाइड है और आप अपने हिसापते अपने इंट्रेस्ट के साब से चूज भी कर सकते हो कि आपको क्या ज्यादा इंट्रेस्टिंग लगा रहा क्या ज्यादा अग्याद में बेजा जा रहा है अब इसमें रहुँ आजकल मार्के रीडर मतलब बहुत जिन्हों ने नाम घमाया है और वह है इलान मास्क में क्या री यूषेबल जो रॉकेट है वो इस कॉंसर्ट को लाएं और उनका विशन है कि मार्स ते लोगों को पाचाएंगे उमन को तो और इन्होंने ड्राइवर्लेस का भी concept लाया है 24 सेंचरी में की ड्राइवर्लेस कार हम लाएंगे तो उनका भी बहुत बड़ा वाला इसलिए आपने दो इन दोनों का बहुत नाम सुना है आज के टाइम में एलॉन मार्स को जाने की बात करते हैं अब इनका अब आपको सबको पता है कि रॉक्ट को चलाने के लिए बहुत सारा फ्यूल चाहिए अब फ्यूल को अगर हम दो बहुत आप्टिमाइस तरीके से यूज करें क्या हो कि हमने रॉक्ट को भेजा और उसी रॉक्ट को वापस अर्थ पर बुला के रियूज कर लिया तो देको सेम चीज क्या है कि हमारा कॉश्ट भी कम हुआ और फ्यूल भी काफी सेव हुआ तो इस इनोवेशन चीज पर यह काम कर रहे है अब इसको स्टीव जॉप का जो नहाम है यह हम लोगों ने आज से 20-30 साल पहरे बहुत बापलर इनका नाम रहा है क्योंकि उस टाइम पर कंप 21st century में और आज वो भी करन टाइम पर हम लोगों चैफ पर सॉस का नाम बहुत लेते हैं और लेकिन आज से 20 साल पहले जाएं तो Microsoft के ओनर बिल गेट्स और श्रीव जॉप का नाम बहुत ज़दा लिया आतरा है खेर नाम उनका आज भी लेते हैं उस टाइम पर बहुत ये मंऄ इंटर कर रहे हैं तो क्या-क्या चीजी हमने क्या कितो था तो अब इसकी foundation किसना रखे तो Dennis Richie इनको बोलते father of computer programming, इन्होंने programming का concept लाए, cloud senate, इनको बोलते father of information, इन दोनों का बहुत contribution है, इस पेस में बात करें, तो APJ अब्दुलक्राम हमारे Indians, जो है, उन्होंने 20th century, 21st century में बहुत योग दान दिया है, APJ अब्दुलक्राम हो गए, व इसका नाम लिए काफी सुनके होंगे, तो इन सब के बारे में भी मैं बताऊंगा कुछ-कुछ बाते हैं, अपनी next lectures में, अब आता है, अब मैंने दो नाम थोड़े पहले पुराने लोगों के लिए रखे हैं, इनको रखने का मेल मकसद आप लोग आगे lecture में मैं आपको बत का, कि जिसे मैं आपको थोड़ा और ब्लॉडर संस में बताता हूं, कि इंटरनेट आया हमारे पास, इंटरनेट आया कैसे, उसमें James Clark Maxwell का बहुत बढ़ा कंट्रिविशन है, इन्हों नहीं इस चीज़ को बताया कि light is an electromagnetic wave, तो wave ये light को, light की speed बहुत ज़्यादा है और वो electromagnetic wave क ये तरह हम इसको यूज कर सकते हैं, इसलिए radio wave, microwave, internet, तब सही तो ये communication का factor और IT, जो industry है, या उन्होंने information technology, जो boom start हुआ, वो इनके ही इस concept को decipher करने से हुआ, कि light is an electromagnetic wave, और Albert Einstein का क्या दोला है, इन्होंने quantum theory और relative velocity, इस सब का theory of relativity पे emphasize किया, तो इसका भी अपना space factor में बहुत बड़ा यूज है, इसलिए मैंने यहाँ पे इनके नाम रखे हैं, तो आप देखे इस दिरा connect कीजिए, कि कैसे कैसे, चीजें मतलब आगे बढ़ रही हैं, कि James Maxwell, Albert Einstein, Dennis Ritchie, Cloud CNN, Microsoft में, Will Gates, Steve Jobs, आज की टाइम्स में, Jeff Bezos, और Elon Musk, तो इ सब्लक टेक्नोलची जैसे से इवाल हो रही है, लोगों का भी contribution उस तरफ से बाख रहा है, और मैं और पीछी जाता हूँ, अब देखे टेलिफोनिक का जो evolution है, इसको देखे, mobile phone से हम लोग smart phone पे आ गए, ऐसे 21st century की बात कर रहे थे, और 21st से 21st century की बात कर रहे थे, अब हम 20th century में, तो 20th century में देखे हैं क्या होता कि मेडिक मेडिशन के लाइन में काफी मतलब contribute कर रहे थे और electromotive vehicle, तो हम लोग की industry, IT industry नहीं थी, तब हम लोग काम कर रहे थे, industrialization पे, automation पे या automobile industry पे बोल सकते हैं, उस पे ज्यादा काम हो रहा था, तो उसमें ये सब contributor हैं, जहां प नाम सुना होगा, राइड बिर्दर्स जिन्होंने, एविशन सेक्टर्स में कदम जमाएं, तो ये सब के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, मैं पढ़ाऊंगा सब्सक्ते बारे में, तो बढ़ाऊंगा क्या पढ़ाऊंगा, ताकि आपका इंटरेस्ट जबलब होगी, कैसे क कैसे ये मतलब मारे लाइफ का पार बनती चली गई, अब आते 20th century में, इनका क्या इस तरह की इंडर्स्री रूपी पी, यहां पर माइकल फैराडे, यह क्या है फैराडे जो मैंने जेंस मैक्सबल की बाग की, इन्होंने लाइफ को इलेक्रो मैगनेटिक वेव बताया, जिस कॉंसर्ट पर, इसके पहले का कॉंसर्ट मैकनिकल फैराडे का है, मैकनिकल फैराडे की ही, आप बहुत सकते, इस्टडी को उन्होंने आगे बढ़ाया है, जेंस मैक्सबल ने, अब बात करते हैं, कि इलेक्रो मोटिव वेहकल, पहले से मोटर रहेकल, फिरा इलेक्ट्रो कम्तिक आरे कारिक मोंतर और जनेरेटर ये सरा चीछ तो इसकी नियुआ कि और इलेक्रिशिटी अपने कि पोल सकते हैं यह ती थी थॉमस एडिशन और निकोला टेशला अब इन दोलों के वीच्छे प्रक्तिस्टिन एक टॉसल है थॉमस एडिशन वारस आल्वेस पुशिंग DC DC करने बट निकोले सटेवाहड एंटर्स ओफ़ उफव फूशिंग एसी करेंट आजकर हम लोगों के घर में आती हो आती है किसी करेंट अल्टरनेटिव करेंट अल्टरनेटिंग करेंट इस बैटर धन डीजी डारेक्ट करेंट यह थामस एडिशन को पता था पट इस्टिल ड्यू टू टू फिर अफ लूसिंग हिस मार्केट ही वास मिस्टांग पुश नॉट सबोर्टिं निकोला टेसला कॉंसेट अब बात में विविल किया कि नहीं मुझे पता था कि इसली का ज्यादा ज्यादा चीप है और ज्यादा लोगों के लाइफ में इंपक्ट डालेगी बट यह उनका कनफेशन था कि हमें यह थोड़ा सब गलब कर रहा था ऐसे हैंडिफोड हैंडिफोड ने कि इन्होंने सब्सक्राइब करें तो 19th century में इस तरह की इंडेश्री होती थी यहां पर electricity का involvement नहीं था केबल क्या था मोटर वेहिकल थे या बोल सकता फ्यूल से चलने वाले कोल से चलने वाले वेहिकल बर्निंग जैम्स वाट का नाम ले सकते हैं जैम्स वाट ने क्या क्या था स्टीम ए तो इंडियन का कॉंसेट इन्होंने रहा है यह भी बहुत ज़्यादा है ज़रूरी था इंडर्स्ट्राइजिसन को मौडन बनाने में और इसके और पहले चलने तो ऐसे हमारी 16th century 17th century की बात करें 17th century में जो measurement है और जो geometry की बात करते हैं वो यहां पर develop हुआ था जैस लाइक बैरोमेटर से pressure measure करना और मतलब length measure करना geometry geometry टेक्निक ट्रंगल यह सारे चीड़ों के बारे में फोड़ा पन अक्शन में और भी पहले के concept है बड़ यह थोड़े advanced हुए ऐसाब समझ तक तो मैं चीजों को एक में lecture बनाऊंगा जिसमें मैं पूरा मतलब आपको यह समझ के चले कि जो मतलब 5000-6000 BC तब की scientific invention से 21st century वो सारी कवर करूंगा और सब इंपॉर्टन पीपल रहे हैं जिनके बार में मैंने पढ़ा है और जो मुझे बहुत interesting लगे तो मैं वो सब के बारे में आपको बताऊंगा तो और भी better connect कर पाएंगे आज में पसके वरा कोई प्रीप दे रहा हूं कि 16th century से 21st century तक कैसे मतलब transition हुए है अब आते हैं 16th century की बात आप यह देखिए आइसेक नूटन ने क्या होता गेलेलो ने concert दिया था motion पर वो उसमें कुछ flaws थे आप अगर 910 में है तो आप पढ़ते होंगे तो आपको पता चलेगा आपको जानते होंगे आइसेक नूटन ने उनको correct किया और एक अलग direction ही दे दी और आप यह समझे कि आइसेक नूटन ने 16th century में जो motion के concept देए हैं वो इतने authentic और valid हैं कि जिस पर हम लोग आज के time में इस space में satellites rockets को भेज दे रहे हैं और moon और मार्स पर study कर ले रहे हैं आप समझे क्या मतलब level of boom इन्होंने दिया है कितना बड़ा contribution है लोग बोलते कि हाँ मैंने देखा वनलब इनके बाने में पड़ते हैं कि apple गिर रहा था तो इनके mind में वो thought आया इनके mind में यह नहीं यह तो आये था कि apple गिर रहा तो क्यों गिर रह है मैं कोई भी चिसको ओपर ठेक रहा हूं नीचे गिर रही है बट्ट्ट मून यह भी तो ऊपर है यह क्यों नीचे गिर रहा है तो यह और advanced level पर गए थे और मैं आपको यह बताऊंगा कि यह इनके mind में यह चीज आया ऐसे ही आया है वही नहीं आती कोई चीज इसके लिए इन्होंने इनके पहले 15th century आप और मैं बताऊं का 5000 century से जो development होती आई है उनके बारे में इन्होंने पढ़ा फिर अपनी thought process अपनी क्या वह देंगे तर्क वितर्क जो सकती है that power of thoughts उसको use करके इन्होंने यह सारी चीजों को एक concept को दिया ऐसे जॉन ने स्केपलर है तो होता क क्या था 16th century के time पर मेंनी लोग mathematics और astronomy पर focus करते थे क्योंकि लोगों के पास जवाब नहीं थे कि यह कैसे कॉमेंट्स वगरा हमारे अर्थ पर गिरते हैं और हमको impact करते हैं सब इसको natural disaster की तरह consider करते थे लेकिन explanation कोई नहीं था सबसुत है कि भगवान है God है या को devil है जो ऐस सारी चीजें बहुत बड़ी superstition ने ब्रेक करती इसलिए उस ताइम पर maximum लोग जो थे वो astronomy और mathematics पर ही ज्यादा focus करते थे पर Isaac Newton ने आके mathematics और उस पर तो control दिया ही calculus पर भी इन्होंने बहुत काम किया है लेकिन और mechanics को तो यह फिर अलगी level पर ले गए हैं तो this was all about scientific developments from 16th century to 21st century तो देखिए आप एक मैंने model दिया है एक ford का मैंने नाम लियाता देखो ford 19th century मिन ने कार लाई थी अब आज कल इतनी advance हो गई है और आज कल लोग मंदब में driverless car कर चले गए हैं तो यह सारी development वीजाकर मैं थ्रॉप समराइज करके इसको recollect करूं तो कैसे काम हुआ 16th century में motion और mechanics को depth और calculus को Newton और उनके age के other scientist जॉनस कैपलर गैलेलो ने काफी contribution दिया तो उससे हमारे 17th century के around हमारे हां industrialization चालू हो गया उसके पहले तक लोग केवल मतलब agriculture फे focus होते थे खाना अना जुगा आया खाया लेकिन उसको industrialize कैसे करना है यह तब concept आया जब Newton ने इतनी बड़ी achievement लोगों को दी उसके बाद क्या हुआ फिर पहला आपकोने कुछ एक scientist तो में ली सुन लिया Newton उसके बाद आते हैं आपके Michael Faraday ने क्या किया उन्होंने electricity या बोल सकते हैं आपको ऐसा सुचे कि electricity को ठोड़ा electric field और magnetic field को disclose कि उसको समझा तो क्या हुआ कि जन्हों ने क्या हुआ कि आए एक क्यों सब आगया अब उसके बाद आते हैं स्मेक्स जिन्होंने क्या हुआ कि इस चीज को कि लाइट इसन एलेक्ट्रोमेंटिव तो वह लाइक को को इन्होंने वेट की तरह मतलब अन्डेस्टेंड किया और उस कॉंसेट को आगे बादा तो जिससे क्या हो कि हमारे इंटरेनेट का भूम आगे ताव हम लोग इसलिए 21st सेंच्री हम लोग आई टी इंडेस्ट्री की कि बात करतें इंडेस्ट्राइजेसन जो है वो मतलब आपको कम्मिनिकेशन इंफर्मेशन सेक्टर में चला गया आप इसलिए देखो कि इतनी पी बड़ी बड़ी कंपनिया है टीस है और मिंस इस सीटी इस हैं और आई बीम जीसा जी जो कंपनी जो आईटी सेक्टर में काम लाइफ का रोल क्या है लाइफ ऑफ हिमन तो इस देखो हम एक जानते हैं कि हुमेन ही एक असा मतलब जीव है जो इवाल कर रहा है टाइम के साथ में अधर स्प्सिस इवाल नहीं करी है आप अगर चारसो साफ आप आप को आपको ऐसा चांस मिले कि आपको सौ साल पहले जो आपके दादा पर दादा बोलेंगे ग्रांड ग्रांड फादर उनसे आप अगर मिलो तो वह अगर आज की आज की आज की लाइफ इस चाल को देखेंगे तो कहेंगे या तो मेरा का ले इतना बागवान हो गए इस तरह से इतना चीज़े रोबस्ट हो गई हैं और आप यह अगर हम वही 100-400 तब पहले लेके तो जानवर्स जो हैं मतलब जो एनिमल्स जो हैं उनके लाइफ में कोई आपको ऐसा नहीं दिख्या कि वो एडवांस हो गए हैं उसका रीजन क्या था इसको थोड़ी देर सोचे फिर मैं बताता हूं उसका रीजन यह है कि हुमन के जो हैं हैं उसको एक advantage मिला कि he has the ability to write तो जो भी उसकी research या findings होती थी वो उसको कहीं ना कहीं लिख देता पाई store का देता था और उसको decipher कर के ही हम लोग धीरे-धीरे advance हुए हैं आप सोचे अगर हमने Newton के work को आपके फेराडे के work हो, Maxwell के work हो अगर इन्होंने इस तरह से forward ना हुआ होता इस sequence में तो आज हम लोग क्या होता उन्ही पिछली चीजों के questions के answer find out कर रहे होते बट इन्होंने वो चीश कर दी तो हम लोग privileged है कि ऐसे लोगों ने इतना कुछ हम लोग को दे दिया है जिस वज़े से ह हम को हम आगे advancement कर सकते हैं तो जो हमारी जो generation है आज की तो उनको उन सभी scientific developments को respect करना चाहिए और उसको आगे बहाने में अपना contribution देना चाहिए दूसरा क्या है हमारे पास power imagination की बहुत बड़ी ताकत है कि असा है बोलते हैं कि हम लोग जो imagine करते हैं जो जो सोचते हैं लाइक इसको बहुत simple समझाओ तो अगर हम लोग के मन में fear का खयाल आता है तो ऐसे और दस खयाल फियर गयाएंगे अगर हम लोग जायफुल का खयाल आते हैं happiness का खयाल आते हैं तो हमारे दिवान में और happiness का खयाल आते हैं same goes for success and failure अगर आप जितना positive सोचे के अच्छा सोचे के तो अतने ही अच्छे thoughts आपके mind में आएगे तो इसको इस चीज को अलबर्ट आइंस्टीन भी बहुत मानते हैं जिन्होंने relativity और quantum mechanics का base रख रख रहा है तो अब आते हैं what is future future गया है dream house लेना है या dream car जैसारी चीज़े तो होंगी या फिर एक natural disaster are we prepared for this तो मैंने देखो इस चीज़ को discourage नहीं कि हमाने एक reality को यहां पर बताने की कुसिस किया है कि आज के time में हम dream house और dream class का सपना वेजन लेते हैं बट हम क्या तैयार है एक pandemics और disaster के लिए आप देखो कुछ मैनों में हमारी life कितनी हम लोग नहीं टैकल कर पा रहे हैं कोविट situation को ऐसे और भी disaster अगर कोई आते हैं तो हम उसके लिए prepare हो सकते हैं बट उसको इस एक्स्टिंट हो गई तो ऐसा नहों कि अर्थ या हुमेनी एक्स्टिंट हो जाएं तो उससे कितना बड़ा लॉस होगा जो हमने scientific developments की है वो सारा ही information lose हो जाएगा इस लिए जो 21st century है तो हमें कुछ चीजों पे बहुत ज्यादा focus करना है like protection of our earth तो उसमें environment है हमारा climate है बायोड़ाइफस्टी हम सुनने climate change के कारण हमारा जो glaciers हैं वो melt हो रहे हैं वासी level बढ़ता जा रहा है जो air है वो pollute हो रही है बट आप क्या देख लो को इस पर काम कर रहा है हम इसको मतला अभी चीजें लग रहा कि out of control हो दे कर रही है तो definitely हमको इस पर काम करना ही है कि हम जितना हो कि वार को प्रमोट ना करें कोई ऐसा nuclear वार ना हो जिससे हमारी अर्फ पे पेना है तो ऐसे काम चलना है ऐसे क्या है इसको अब क्या है कि अब क्या हो कि वह तो मंगर इस पे रहे गया अगर सम्हाव वह से वापस निकल आया आपकी एंटर हो गया तो क्या होगा कि वह वेस्ट जो इखटा हो रहा इस पेस में और बिट्स में वह वापस ही अर्थ को स्ट्राइक करेगा और किस लोकेशन पर गिरेगा कितना इंपक्ट आलेगा पता नहीं अभी चाइनीज का कोई ऐसा केस हुआ था बातर इस पर से बहुत बड़ा इंपर काया तो हमें इसके लिए रडी रहना है और मेंवाइल हम क्या कर सकते हैं जो जिस पर बहुत लोग बहुत जिसे मैंने मिकेव कॉको का नाम लिया वो और स्टेफन होकिंग से ये लोग ने बहुत काम किया ये आर ट्राइंग की हम जो यो नेक्सलोर्ड है, उसको एक्सलोर करें, लाइक यूनिवर्स और श्टार्स, हम अगर अगर मतलब अगर अधर लाइप, अगर प्लैनेट पर हम लाइप को फाइंड आट कर लें, पॉसिबिलिटीज को फाइंड आट कर लें, तो जो हमने रिसर्च वर्क, हमने जो काम किया है जो human है तो हम उन तक वहाँ पर human को ले जा करके अपनी information और scientific achievements को preserve करके दख सकते हैं तो इसलिए कुछ यह जो study of work है जो future में हैं जिस पर research बहुत होनी है जिस पर Einstein and Stephen Hawking और यह तो अभी भी काम कर रहे हैं इनके बारे में आप पढ़िए है बहुत interesting way में एक्प्रेंज करते हैं चीज़ों को तो यह जो जिसे theory of relativity है और सब atomic particle है सब atomic particle और antimatter क्या होता है कि जैसे क्या है कि लेक्रान प्रोटान न्यूटान तो ऐसे एंटी लेक्रान एंटी प्रोटान एंटी लेक्रान तो इसको ही यूज करके हम लोग क्या है कि अर्थ का origin कैसे हुआ मतलब अर्थ कैसे बने स्टास और में कैसे हुए human का existence कैसे आया अर्थ पे क्यों अर्थ पे ही life है बाकी जगे life क्यों नहीं मिल लए है वो सारी गोल्डी लॉक कंडिशन्स हैं वो सारी चीजों के मतलब research हो रही है बहुत सारा काम कर रहा है तो next जो generation है उनको technology की बात करें तो हम लोग आज के थोड़ा टाइम आगे के बात करें तो क्या होगा कि हम लोग स्कोप है इसके अलावा स्पेस है स्पेस में क्या स्पेशली की जो भी हम मार्स मिशन भीज रहे हैं और अधर लाइफ को एक्स्पोर कर रहे हैं और साथ में ही क्या है कि हम जो अर्थ का formation इस्टार्स का formation कैसे हुआ उसको भी खोजे तो यह सारी मतलब study the unexplored बट एक्स्पोर्ड जो हुआ अशको तो हमें पढ़ना ही पड़ेगा जिसके विहाग पर ही हम उस लेवल की understanding डबलाव कर पाएंगे इसलिए मैंने कुछ big data invisibility, star ship, dark matter, warm hole, war hole का concept क्या है कि आप तो मतलब क्या करो कि एक यूनिवर्स है दूख से यूनिवर्स में चले जाओ, that is concept of warm hole और यह string theory एक है theory of everything बोला आता है इसको बहुत interesting topics है तो हर चीज का आपको जवाब मिल जाए, यह सारा derive होता है Einstein के work से quantum mechanics के work से, तो यह सारा all about इस lecture में मैंने बताया है, जिसे life in space की बात करे तो Einstein, Stephen Hawking में क्या ह आपको यह क्या कहते है theoretical physics पर बहुत काम कर रहे हैं, और आपको मैं बताऊं कि जैसे आपको बात करते हैं कलकमा चावला जिनोंने बहुत इंडिया ओरिजिन के नाम मिलें तो ऐसे सुनिता विलियम्स, इन लोगों पर बहुत बड़ा युग नाम रहा है, ऐसे रावर्स हम ग्रेलों भेज रहे हैं मून की लैंड पर और सेटलाइट को अर्थ की इस अर्थ की औरविपस पर भिशके अर्थ के बारे में स्टडी कर रहे हैं तो इस तरह से हमलों ऑफर फुदे पर प्रसीड कर रहे हैं ख्रेट बस और तुडे़ दे लास स cesh Leaks व सो अल्दश क्या अ कि आपको मलब चीजों को थोड़ा कनेट करके पढ़े फ्रॉम नेश्ट क्लास में 5000 पहले की हिस्ट्री क्योंकि हुमन की लाइफ हो थाई मिलियन यह पहले से अर्थ में है तो हम मैं क्या करूंगा कि मैं पिछली 5000 यह का जो साइन्टिफिक डेवलमेंट्स है लाइक आपने आ है तो वह सारी जो जमेट्री की डेवलमेंट्स हैं वह मतलब उसको कैसे 16th century से लोगों ने यूज किया है उन इस्टडी को यूज किया है और हमें वार्स पैंडेमिक से क्या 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 लॉसे हुए हैं और किन-किन परसंस में कितना कंटिब्यूट किया है यह सारी चीज़ो तो आप identify कर पाएं उसके according अपना interest और पढ़ें मजे से फन से ना कि इसको केवल duty की तरह नहीं लेके आप मदब एक interest से पढ़ें मैंने यही objective है ओके तो दाट इस आल एबाट टोडे क्लास तो अल दे बेश और यो श्टडी बाए बाए